आज हम पालक और चने की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने पालक लिया है, इसे मैंने धोकर साफ़ कर लिया है और इसे अब मैं एक कढ़ाई में उबालने के लिए एक उबाल आने तक मैं इसे उबालूँगी। ये पालक हमारा सॉफ्ट हो चुका है और अब हम इसे बस एक उबाले आने तक हम इसे पकाएँगे। और इसे मैं ढककर उबाल रही हूँ। पाँच से पाँच मिनट लगेंगे, ज़्यादा नहीं लगेगा। और बस अब हमने गैस को बंद कर देना है और इसे हम तुरंत निकाल लेंगे। और मैं इसे इसको ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। और इसे मैं मिक्सी के जार में निकाल रही हूँ और सीधा मैं इसे पीस लूँगी मिक्सी के जार में डालकर गरम गरम ही बस। और ये हमारी प्यूरी बनके तैयार है और इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ, बिल्कुल ग्रीन कलर है। तो अब हम मसाला तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है और आधा चम्मच मैंने जीरा डाल दिया और एक चम्मच मैंने अदरक लहसुन चॉप किया हुआ डाल दिया और इसे भी हम अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसे पकाएँगे कि मसाले में स्मेल ना आए, जैसे कि अदरक लहसुन की कच्ची खुशबू ना आए। और इसमें मैंने तीन चार हरी मिर्ची, एक चम्मच कटी हुई डाल दी है, उसे भी हम इसके साथ पका लेंगे। और मसाला अच्छे से पक चुका है तो अब मैं इसमें एक छोटा प्याज डाल रही हूँ चॉप किया हुआ, और इसे भी हम ब्राउन होने तक, लाइट ब्राउन होने तक हम इसे पकाएँगे। और फिर हम इसमें डालेंगे टमाटर। और चने मैंने पहले से ही उबाल के रख लिए थे। चने में मैंने उबालते समय सारे खड़े मसाले डाल दिए थे। तो ये हमारा प्याज भी हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। ये मैंने एक टमाटर लिया है चॉप किया हुआ, मीडियम साइज़ का है, और इसे भी मैं मसाले के साथ अच्छे से भून लूँगी। और इसमें अब हम मसाले डालेंगे। ये है धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच है, और रेड चिली पाउडर, ये आधे से थोड़ी ज़्यादा लाल मिर्च है, और तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये है, अब मैं डालूँगी जीरा, आधे से आधा चम्मच है। और अब मैं डालूँगी इसमें नमक। ये स्वाद अनुसार नमक डालेंगे क्योंकि मैंने चने में ऑलरेडी नमक डाल दिया था उबालते समय, तो यहाँ पर मैं नमक थोड़ा कम डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस तेल छोड़ने तक इसे हम पकाएँगे। और ये है गरम मसाला, आधा चम्मच मैंने डाल दिया और इसे अच्छे से पकाएँगे जब तक कि मसाला हमारा तेल ना छोड़ दे। और फिर हम इसमें डालेंगे उबले हुए चने। ये हमारा मसाला पक चुका है तो अब हम चने डाल रहे हैं। ये उबले हुए चने हैं और इन्हें हम अच्छे से मसाले के साथ भूनेंगे। बस अच्छे से भून जाए और मसाला अपना तेल छोड़ दे, तब तक हम इसे भूनेंगे और फिर हम इसमें पालक की जो प्यूरी बनाई थी वो डाल देंगे। ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो अब हम।
मैंने अभी बनाई थी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो जार में थोड़ी सी प्यूरी लगी है उसमें पानी डाल के और इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे सिर्फ पाँच मिनट तक और पकाएंगे। और इस टाइम इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है और ये अब हमारी सब्ज़ी तकरीबन बनके तैयार हो चुकी है। दो मिनट के लिए इसे और ढक के रखूँगी और अब इसमें मैं अदरक के टुकड़े डालूँगी, कटे हुए, बारीक चॉप किए हुए। और ये हमारे palak chana बनके तैयार है। I hope ये आपको पसंद आएगी और ये खाने में बहुत ही टेस्टी सब्जी है और बहुत ही सिंपल इजी रेसिपी है। I hope ये आपको पसंद आएगी।